Hello friends, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi creations. तो आज के वीडियो में मैं आपको गुडी पाडवा पर गुड़ी आपको कैसे बनानी है और उसकी क्या पूजा विधि है ये बताऊंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये देखिए, ये सारा सामान हमें लेना है। आपको एक एक करके मैं स्टेप वाइज सब बता दूंगी कि सरल तरीके से, इजी तरीके से आप घर पर आसानी से गुड़ी की पूजा और गुडी पाडवा कैसे मना सकते हैं। तो ये देखिए, हमें कोई बॉर्डर वाली साड़ी लेनी होती है। इस साड़ी को जो साड़ी की पटरियां हम बनाकर पहनते हैं वैसी सेम पटरी बनानी होती है। और एक इसके बाद हमें लकड़ी लेनी होती है। बाम्बू भी लेते हैं, पर बाम्बू ना मिले तो आप ऐसी लकड़ी ले सकते हैं। और इसे अच्छे से पानी से साफ़ कर लेंगे। सबसे पहले तो हम पानी से साफ़ करने के बाद इस पर हम पांच हल्दी की टिक्की लगाते हैं, मतलब ऐसे करके पांच बार हम हल्दी लगाते हैं और सेम तरीके से पांच बार कुमकुम लगाते हैं। तो ऐसे पांच टिक्की हमें हल्दी कुमकुम की देनी होती है। हमारी ये जो डंडा हमने लिया है इस पर गुड़ी महाराष्ट्र, साउथ इंडिया यहाँ पर खड़ी करने का प्रचलन है और ये बहुत शुभ माना जाता है। नववर्ष पर गुड़ी खड़ी, गुड़ी उभारी जाती है। तो ये देखिए, एक तांबे का लोटा मैंने लिया है। अब इस लोटे पर मैं स्वास्तिक बना रही हूँ। तांबे का लोटा ना हो तो पीतल का लोटा भी लिया जा सकता है, या फिर जो भी आपके पास हो आपको ऐसा लोटा लेना है। तो ये देखिए, इस पर हम कुमकुम से स्वस्तिक बना लेंगे और इसके बाद पांच लाइनें तो हमें ऐसे कुमकुम से बनानी होती हैं, यानी रोली से, और पांच लाइनें हल्दी से बनानी होती हैं। तो ये देखिए, एक सथिया तो हमने बना लिया, एक स्वस्तिक तो हमने बना लिया। अब इसके अलावा हमें ऐसे पांच लाइनें कुमकुम की बनानी है और सेम तरीके से पांच लाइनें हम हल्दी की भी बना लेंगे। इस तरीके से कर कर के पांच लाइनें हमें हल्दी की भी बना ली हैं। गुड़ी उभारना अपने घर पर बहुत शुभ होता है। ये हमारे घर पर नव वर्ष में खुशियाँ आए, हमारा नव वर्ष अच्छा रही, इसलिए हम लगाते हैं ये गुड़ी। और इसके बाद ये देखिए, साड़ी को हम अच्छे से, जैसा मैंने आपको बोला, पटरियाँ आपको बना लेनी है। बॉर्डर वाली नई साड़ी ले तो ज़्यादा अच्छा है, वरना कोई सी भी नई साड़ी ली जा सकती है, पर साड़ी नहीं होनी चाहिए। इसके बाद हम किसी भी चीज़ की हेल्प से हमारा ये जो हमने डंडा लिया है, जो लकड़ी की काड़ी ली, काठी ली है, इस पर हम मोली की हेल्प से हमारी ये जो साड़ी है वो अटैच कर रहे हैं। आप किसी की भी हेल्प से ये साड़ी इस पर बांध लें। अब हम जो भी सामान हमने लिया है, फूल माला, फूल माला ना हो तो आप बस थोड़े बहुत फूल चढ़ा सकते हैं। ये जो साखर गाठी आती है, यानी ये चीनी की ऐसी माला होती है, ये हमें चढ़ानी है। ये मार्केट में मिल जाती है गुडी पाडवा के टाइम पर। और नीम के पत्तों का विशेष महत्व होता है। नीम के पत्ते वो वाले हमें लेने होते हैं जिसमें छोटे-छोटे नीम के पत्तों में छोटे-छोटे फूल आ रहे होते हैं। तो अभी तो वो नहीं है क्योंकि अभी गुड़ी पाड़वा में टाइम है, बट आपको छोटे-छोटे नीम के पत्ते जिसमें आते हैं वो वाले नीम के पत्ते लेने हैं। और आम के पत्तों की भी मैंने एक तोरण बना ली है, पांच आम के पत्तों की माला, वो भी हम लगाएंगे। तो ये देखिए, ये ही सब हमें गुड़ी में लेना होता है। इसके ऊपर अब हमारा लोटा रख लेंगे और लोटे को अच्छे से किसी मजबूत चीज़ की हेल्प से आप अपना लोटा जो हमने डंडा लिया है, जो लकड़ी ली है, उसमें बांध लें, वरना वो क्या होगा, ऊपर का लोटा अगर ढीला हो गया तो आपकी ये जो गुड़ी है ये गिरने का डर रहेगा और मतलब वो अपशगुन लगता है कई बार, मतलब हमारे मन को अच्छा नहीं लगता है। इसलिए आप कोई भी प्रॉब्लम ना क्रिएट करें और उसे एकदम अच्छे से मजबूती से बांध लें। तो इस तरीके से आपको अपनी गुड़ी रेडी करनी है। अब इसे घर के बाहर मुख करके टांगा जाता है। तो हमारे यहाँ तो ऐसे एक कील हमने लगा रखी है जिसपे आप आसानी से गुड़ी पाड़वा की जो गुड़ी है ये उभार सकते हैं। और इसे हम देखिए, मैं जैसे दिखा रही हूँ घर के बाहर सेम इस तरीके से आपको लगानी होती है। मेन खड़ा करके भी आप किसी गमले में लगा सकते हैं, पर मैं आपको समझाने के लिए अभी इधर मुंह करके पूजा करके दिखा रही हूँ, पर आपको इसका मुख अपने घर के बाहर की साइड रखना है। इसके बाद जहाँ गुड़ी आपने खड़ी करी है उसी के एकदम नीचे वहाँ पर हम पहले तो अच्छे से साफ कर लेंगे पानी से, उसके बाद वहाँ पर रंगोली बनाएंगे। रंगोली बनाना किसी भी त्यौहार में बहुत शुभ होता है। रंगोली पर हल्दी कुमकुम ज़रूर से डालें और ये देखिए, जो जो आप बनाना चाहें अपनी रंगोली में वो रंगोली आप बना सकते हैं। इसके बाद जो हमने पाटा रखा है उस पर हम थोड़ा सा हल्दी कुमकुम डालेंगे और चावल अक्षत अर्पित करेंगे। ये गुड़ी की पूजा जो भी हम करते हैं वो हम सब कुछ यहीं पर दिखाकर अर्पित कर देंगे। कुछ फूल गुड़ी को चढ़ाएंगे, एक नारियल चढ़ाएंगे। नारियल भी प्रसाद के रूप में चढ़ाया जाता है। नारियल पर भी हम हल्दी कुमकुम अर्पित करेंगे। इसके बाद कोई भी प्रसाद आप चढ़ा सकते हैं। गुड़ी का जो मुख्य रूप से प्रसाद बनता है, नीम, कच्चा आम, गुड़, वो सब मिलाकर वो भी आपको बनाना होता है। इसके बाद आरती करें, पूरन पोली या जो भी खाने का पदार्थ आप बनाते हो वो बनाकर आप गुड़ी को पूजा करके प्रसाद लगा सकते हैं। इसके बाद दीपक लगाएंगे, धूप दीप नैवेद्य प्रसाद सबसे हम हमारी गुड़ी की पूजा करेंगे और इस तरीके से हमारा गुड़ी पाड़वा का जो पूजन है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो यही आसान सी विधि से आपको गुड़ी पाड़वा पर पूजा करनी है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल sai khushi creations को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you very much.